Hello guys, I am Neelam makeover. Guys ये देखिए, ये हमने एक लाइट मेकअप किया है और बहुत ही बहुत ही बेस्ट मेकअप है ये। आज मैं आपको बताऊंगी कि ज़्यादा पिंपल वाली स्किन पर आप कैसे मेकअप करेंगे, चाहे ब्राइडल में करें चाहे लाइट में करें। जो मैंने प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, लैक्मे के प्रोडक्ट यूज़ किए हैं आज मैंने, ये इनका फाइनल लुक है। और मैं लास्ट में भी फाइनल लुक दिखाऊंगी, स्टार्टिंग से आपको दिखाऊंगी वीडियो। और मेकअप लुक भी आप स्टार्टिंग से देखिएगा कि मैंने स्टार्ट कैसे किया है और क्या-क्या लगाया है। काफ़ी प्यारी लग रही थी, ये बहुत सुंदर लग रही थी। इनको थोड़ा हैवी मेकअप चाहिए था क्योंकि ये शादी में जा रही थी। और देखिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया है, यहाँ पे सी टी एम हमने कर लिया था। सी टी एम करने के बाद आज हमने यहाँ पर क्या है, इसेंशियल ऑयल लगाया है। सबसे पहले सी टी एम करने के बाद मैंने यहाँ पर मैक का इसेंशियल ऑयल यूज़ किया है। इसेंशियल ऑयल विंटर में काफ़ी एक मेकअप में बहुत ही बेटर रहता है, काफ़ी अच्छा रहता है। इससे क्या हमारे चेहरे पर रफनेस वगैरह नहीं रहती है। इसेंशियल ऑयल के बाद मैंने यहाँ लैक्मे का प्राइमर लगाया है। लैक्मे का प्राइमर जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको लगाने के बाद उसको दो तीन मिनट अपने चेहरे पे छोड़ देना है। और ये मेकअप काफ़ी बेस्ट है। और इनके चेहरे पे काफ़ी तिल तो थे ही थे, बट इनके चेहरे पे काफ़ी पिंपल्स वगैरह भी थे, पिंपल्स के निशान भी थे और पिंपल्स भी थे। तो उसको छिपाने के लिए मैंने यहाँ पे थ्री जीरो थ्री यूज़ किया है। ये क्रायोलान का थ्री जीरो थ्री है। और इसको जैसे मैंने आपको बताया फुल कवरेज है ये, और अपने चेहरे की पिगमेंटे पिगमेंटेशन छिपाने के लिए इसको यूज़ करते हैं हम। आपके चेहरे में कोई भी पिगमेंटेशन है किसी भी तरीके की, उसको छिपाने के लिए क्या करते हैं हम, थ्री जीरो थ्री यूज़ करते हैं। जैसे डार्क सर्कल वगैरह हैं और तिल हैं या पिंपल्स के निशान हैं, जैसी भी जैसी भी पिगमेंटेशन हो उसको छिपाने के लिए हम थ्री जीरो थ्री यूज़ करते हैं। तो अच्छी तरीके से मैंने यहाँ पे ब्लेंड किया है ब्यूटी ब्लेंडर की सहायता से। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे लैक्मे की सीसी क्रीम लगाई है। ये देखिए लैक्मे की सीसी मैंने यूज़ की है थ्री जीरो थ्री के बाद। लैक्मे की थ्री सॉरी लैक्मे की आ, जो क्रीम है, ये है लैक्मे की सीसी क्रीम। थ्री जीरो थ्री के बाद मैंने लैक्मे की सीसी क्रीम यूज़ की है और इसको भी अच्छी तरीके से ब्लेंड किया है। आप ध्यान रखेंगे, स्टेप बाय स्टेप मेकअप करेंगे आप। कोई भी मेकअप आपको करना है इस तरीके का तो आप स्टेप बाय स्टेप करेंगे। और ख़ासतौर पे ध्यान रखेंगे विंटर में, तो विंटर में काफ़ी बेस्ट है ये मेकअप। आप विंटर में जो मैं ये यूज़ कर रही हूँ प्रोडक्ट, आप वो प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। विंटर के मौसम में इसेंशियल ऑयल आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि उससे क्या आपके चेहरे की रफनेस एकदम बिल्कुल ही आ, आ, समाप्त हो जाती है, वो रहती नहीं है चेहरे पर, एकदम ख़त्म हो जाती है रफनेस और ड्राइनेस जितनी भी रहती है ना, वो चेहरे पे नहीं रहती। अब मैंने यहाँ पर देखिए ये sunisa foundation है, नंबर वन का बेस्ट फाउंडेशन है ये, ये sunisa foundation है। और ये क्या क्या है, मैंने यहाँ पर लैक्मे के सीसी के बाद मैंने यहाँ पर क्या किया है, थ्री सॉरी यहाँ sunisa foundation यूज़ किया है। sunisa foundation मैंने इनके कलर से टू टोन फेयर लिया है।
आप क्या करेंगे, जो भी प्रोडक्ट यूज़ करेंगे अपने कस्टमर के फेस पर तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, इनका जो कलर है, इनका कलर टोन से टू टोन फे टू टोन लाइट लिया है, यानी कि टू टोन फेयर लिया है। तो ये और काफ़ी अच्छा लुक आ गया था, इनका फेस काफ़ी अच्छा बन गया था और इनके चेहरे की जितने भी पिगमेंटेशन है सारी छिप गई थी। इनके पिंपल्स के निशान वगैरह आप फ़ोटो में देख सकते हैं और लास्ट में आप देखेंगे जो मैंने मेकअप किया है लास्ट में इनका फाइनल लुक में आप देखना काफ़ी बेस्ट है। और एक बात का और ज़रूर ध्यान रखेंगे आप, ब्लेंडिंग आपकी अच्छे से होनी चाहिए। ब्लेंडिंग सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मेकअप में, अगर ब्लेंडिंग आपकी सही नहीं है तो आपका मेकअप भी रफनेस में आ जाएगा और सही तरीके से केकी या ग्रे पड़ जाएगा, ये ध्यान रखिए। अब मैंने लैक्मे का ही कॉम्पैक्ट पाउडर लिया है यहाँ पर। देखिए मैंने यहाँ पे लैक्मे का ही कॉम्पैक्ट पाउडर लिया है। ज़्यादातर मैंने प्रोडक्ट जो है यहाँ पर लैक्मे के ही यूज़ किए हैं। जो प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, आपके बजट में आ जाएंगे। जैसे कि फॉर एवर वगैरह, कलर बार वगैरह वो थोड़े ज़्यादा कॉस्टली हो जाते हैं, बट लैक्मे का फॉर एवर कलर बार से थोड़ा, क्रायोलान से थोड़ा लो बजट में है, लेकिन बेस्ट है। अब मैंने लैक्मे का ही यहाँ पे फिक्सिंग पाउडर लिया है। ये देखिए कि मैंने यहाँ पर क्या किया है, पहले मैंने यहाँ पे लैक्मे का कॉम्पैक्ट पाउडर लिया है, उसके बाद मैंने यहाँ पे लैक्मे का ही फिक्सिंग पाउडर लिया है। फिक्सिंग पाउडर मैंने पाउडर और मैंने लैक्मे का कॉम्पैक्ट पाउडर दोनों ही यूज़ किए हैं इनको फुल कवरेज देने के लिए। अब हमने क्या किया है, यहाँ पर शेडो किट ली है। शेडो किट से मैंने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पे इनको ब्लैक आईब्रो कलर से आईब्रो फिल की है। ब्लैक और ब्राउन दोनों को मिक्स कर लिया था और उससे अच्छी तरीके से इनकी आईब्रो फिल की है। और इनका लहंगा जो है रेड कलर का है, रेड कलर का लहंगा है तो रेड कलर का ही मैं इनको कट केस दूँगी, रेड एंड गोल्डन। इनको जैसे मैंने का, इनके कलर का ही आई मेकअप दिया है और थोड़ा हैवी दिया है ये आई मेकअप मैंने इनको, क्योंकि ये बहू हैं और ये शादी में जा रही हैं तो इस करके इनका मेकअप थोड़ा हैवी चाहिए था, तो हैवी लुक दिया है इनको और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही थी, काफ़ी प्यारी लग रही थी ये। अब यहाँ पर क्या किया है मैंने, रेड कलर का देने के बाद बीच में जो कट केस होता है, कट केस में मैंने इनको गोल्डन दिया है। उसके बाद मैंने गोल्डन का मिस रोज़ की पैलेट से मैंने गोल्डन ग्लिटर लिया है, आई शेडो ग्लिटर है ये। इसको आप फिंगर की मदद से लगाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि फिंगर की मदद से लगाने के बाद ही बहुत अच्छी तरीके से ब्लेंड हो जाता है और यहाँ पे सेट भी हो जाता है, वरना ब्रश से लगाएंगे तो ब्रश से सेट नहीं हो पाएगा ये। ये मिस रोज़ की पैलेट से मैंने लिया था यहाँ पर। उसके बाद लैक्मे का ही लाइनर इनको दिया है हमने, लिक्विड लाइनर है ये। लेसिस लगाने से पहले आपको लिक्विड लाइनर ज़रूर लगाना चाहिए, उसके बाद लेसिस लगाने के बाद चाहे आप जेल लगा लाइनर लगा सकते हैं। अब लाइनर लगाने के बाद मस्कारा अप्लाई किया है। लेसिस लगाने से पहले मस्कारा ज़रूर अप्लाई कर लेंगे, वरना आपकी लेसिस में फेक लेसिस ओरिजिनल लेसिस अलग अलग दिखाई देंगी। तो इस करके हमने क्या किया है यहाँ पर मस्कारा यूज़ किया है ताकि आपकी लेसिस जो बिल्कुल एक समान दिखाई दे, फेक और ओरिजिनल लेसिस में कोई फ़र्क ना दिखाई दे। अब मैंने यहाँ पर हुड्डा ब्यूटी की थ्री डी लेसिस लिए हैं ये। ये हुड्डा ब्यूटी की थ्री डी लेसिस हैं और इनको अच्छी तरीके से आपको लेसिस कैसे लगानी है, आप लेसिस को गम लगाने के बाद आप थर्टी सेकेंड यानी कि एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। थर्टी सेकेंड के बाद आप अप्लाई करेंगे। डायरेक्ट गम लगाने के बाद डायरेक्ट नहीं अप्लाई करेंगे आइज़ पर, तो वो अच्छे से चिपक नहीं पाती है, अच्छे से सेट नहीं होंगी। तो ग्लू लगाने के एक मिनट बाद यानी कि थर्टी सेकेंड बाद आप क्या कर, सॉरी थर्टी सेकेंड एक मिनट के बाद,
साठ सेकंड।
तो हमने यहाँ पर क्या किया है, हाँ थर्टी सेकेंड ले लेंगे, जो भी एक मिनट ले लेंगे। तो इस क्या करेंगे हम यहाँ पर, इतना टाइम तो रखना ही रखना है आपको, कम से कम थर्टी सेकेंड तो होना ही चाहिए। और अब मैंने यहाँ पर क्या किया है, फॉरएवर का ब्लशर लिया है, फॉरएवर का ब्लशर लिया है यहाँ पर, और जो ग्लिट हाईलाइटर लिया है वो लैक्मे का लिया है, लैक्मे का हाइलाइटर है, ब्लशर फॉरएवर का है। लैक्मे लैक्मे का हाइलाइटर मैंने यहाँ पर हाईलाइट पॉइंट पर यूज़ किया है, जहाँ जहाँ पर हमारे हाईलाइट पॉइंट होते हैं वहाँ पर जो मैंने आपको बताया वहाँ पर हमने यूज़ किया है। और लेसिस भी अप्लाई कर दी हैं। लेसिस अप्लाई करने के बाद फिर आपको दोबारा से लाइनर लगाया है, लैक्मे की लिप शेड लगाई है मैंने यहाँ, और लैक्मे का लिप शेड का जो नंबर था वो फाइव नंबर है, काफ़ी अच्छा है ये। तो और एक इनको बिंदी रख दी है, काफ़ी सुंदर लग रही थी इनके ऊपर ये बिंदी। और लैक्मे का ही मैंने मेकअप फिक्सर लिया है। अब देखिए ये हमारा फाइनल लुक है। हेयर स्टाइल इनका, इनको कर्ल चाहिए थे तो इनके बालों में हमने कर्ल किए हैं और काफ़ी अच्छा लुक है। अब इनकी थोड़ी सी आइज़ बड़ी दिखाने के लिए हमें क्या करना है, मेरे मैं इनकी आंखों में लगाऊंगी नीचे लाइनर और वाइट कलर का काजल। तो नीचे मैंने ब्लैक कलर का लाइनर अप्लाई किया है और ब्लैक कलर का लाइनर अप्लाई करने के बाद वाइट काजल दिया है इनकी आंखों पर। और हमने यहाँ पर ब्लशर, हाइलाइटर सब कुछ कर दिया था। और एक बात का आपको तो ज़रूर ध्यान रखना है, जो शेडो आप ऊपर लगाएंगे वो इन वाटर लाइन के नीचे शेड करेंगे अच्छी तरीके से, उसको भी अप्लाई करेंगे ताकि आपकी आंखों का मेकअप काफ़ी उभर के आए। ये देखिए हमारा लाइनर लग चुका है और वाइट काजल हमने अप्लाई कर दिया है, काफ़ी सुंदर लग रही है। हमारा फाइनल लुक है गाइस। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। ये इनका फाइनल लुक देख लीजिएगा और जो भी समझ में ना आए आप दोबारा रिपीट करके वीडियो को स्टार्ट से देख सकते हैं, बट स्किप ना करें। अगर स्किप कर गए तो करेंगे तो आपको पता नहीं चल पाएगा कि हमने स्टेप बाय स्टेप मेकअप कैसे किया है। काफ़ी सुंदर लग रही थी। ये हमारा फाइनल लुक है। Okay, bye bye.